Hello everyone, welcome back to my another video. This is Mukesh. Well, कभी कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस को बोलते हैं जहाँ पर हम लोग कहते हैं वो क्या है ना मैं भूल गया था, वो क्या है ना कल मैं मुंबई जा रहा हूँ, वो क्या है ना जब मैं आ रहा था तो रास्ते में पुलिस वाले ने मेरी कार पकड़ ली। यानी तो सेंटेंस को ऐसे ही बोलते हैं। दरअसल बात यह है कि जब मैं आ रहा था घर से तो पुलिस वाले ने मेरी कार पकड़ ली। तो दरअसल बात यह है कि, या नहीं तो वो क्या है ना, तो इन दोनों फ्रेज के लिए हम लोग इंग्लिश में यूज करते हैं actually the thing is, actually the thing is. अब इसके कंप्लीट स्ट्रक्चर को देखते हैं। सबसे पहले आपको लगाना पड़ेगा एक्चुअली द थिंग इज, उसके बाद एक छोटा सा कमा, कमा लिखने के बाद आपको कंप्लीट सेंटेंस लिख देना है। आपको यहाँ पर डबल डबल सेंटेंसेस भी आ सकते हैं, मैं आपको एग्जांपल्स दूंगा। अब इसको बेटर तरीके से समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। और एक बात, इसका आप पीडीएफ भी फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। सो आज का पहला सेंटेंस है, वो क्या है ना मैं भूल गया था, यानी तो दरअसल बात यह है कि मैं भूल गया था। तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे actually the thing is I forgot it, actually the thing is I forgot it. ऐसे भी कर सकते हैं I forgot it, actually the thing is. Generally लोग स्टार्टिंग में ही बोलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, वो क्या है ना कि कल मैं मुंबई जा रहा हूँ, या दरअसल बात यह है कि कल मैं मुंबई जा रहा हूँ। तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे actually the thing is I am going to Mumbai tomorrow, actually the thing is I am going to Mumbai tomorrow. Next sentence, दरअसल बात यह है कि मेरे पैसे खत्म हो गए हैं, या आजकल मुझे पैसे की तंगी है, या नहीं तो वो क्या है ना आजकल मुझे पैसे की दिक्कत है या दिक्कत चल रही है। तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे actually the thing is I have financial problem these days, actually the thing is I have financial problem these days. Next sentence, दरअसल बात यह है कि जब मैं घर से आ रहा था तो रास्ते में पुलिस वाले ने मेरी गाड़ी पकड़ ली, मीन्स मेरी गाड़ी पकड़ ली, ऐसे बोल सकते हैं। वो क्या है ना जब मैं घर से आ रहा था तो रास्ते में पुलिस वाले ने मेरी गाड़ी पकड़ ली। तो इस सेंटेंस के लिए आप कहिएगा actually the thing is when I was coming from home the policeman caught my car on the way. Actually the thing is when I was coming from home the policeman caught my car on the way. Hey guys, this is Mukesh. Well, कभी-कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस को बोलते हैं जहाँ पर हम लोग कहते हैं मैं जल्दी में था और ऊपर से पुलिस वाले ने मुझे पकड़ लिया, मैं तुमसे मिलने आ ही रहा था कि ऊपर से चाबी नहीं मिल रहा था। तो ऐसे सेंटेंसेस को हम लोग डे टू डे लाइफ में काफ़ी ज़्यादा यूज करते हैं। तो देखते हैं कि ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए किस स्ट्रक्चर का यूज किया जाता है। बिफोर नोइंग द स्ट्रक्चर हम लोग जानते हैं और ऊपर से, इसके लिए हम लोग इंग्लिश में फ्रेज यूज करते हैं and on top of that.
And on top of that. यहाँ पर एंड में डी साइलेंट है, मतलब एंड जो है ना, एंड नहीं पढ़ा जाता, एंड ही पढ़ते हैं इसको, डी साइलेंट होता है। अब इसके structure को देखते हैं। सबसे पहले ऐड करेंगे सेंटेंस, जो सेंटेंस आप बोलना चाहते हैं, और उसके बाद लगाइए and on top of that, फिर से लास्ट में सेंटेंस, बीच में आपको लगाना पड़ेगा ऑन टॉप ऑफ दैट। अब इसको बेटर तरीके से समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। तो आज का पहला सेंटेंस है, मैं जल्दी में था और ऊपर से पुलिस वाले ने मुझे पकड़ लिया। इस सेंटेंस के लिए कहेंगे I was in hurry and on top of that the policeman caught me. I was in hurry and on top of that the policeman caught me. Next sentence, मैं तुमसे मिलने आ रहा था और ऊपर से चाबी नहीं मिल रहा था। इसके लिए आप कहिएगा I was coming to meet you and on top of that I couldn't find the keys. क्योंकि चाबी बहुत सारे होते हैं इसीलिए कीज, एक है तो सिर्फ की लगाइए और की, लेकिन ये नॉर्मली एक गुच्छे में तो दो तीन चाबी तो होते ही है। नेक्स्ट सेंटेंस, उसने मुझे गाली दिया और ऊपर से मारा भी। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he abused me and on top of that beat as well. He abused me and on top of that beat as well. Next sentence, मैं पढ़ रहा हूँ और ऊपर से तुम मुझे डिस्टर्ब कर रहे हो। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I am reading and on top of that you are disturbing me. I am reading या I am studying and on top of that you are disturbing me. Next sentence, वह काम कर रही थी और ऊपर से तुम उसे बार-बार फ़ोन कर रहे थे। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे she was working and on top of that you were calling her again and again. She was working and on top of that you were calling her again and again. Hello everyone, welcome back to my channel, this is Mukesh. Well, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि इस तरीके के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए किस structure का यूज किया जाता है। जैसे कि वह तुम्हारी माँ की उम्र की है या वह तुम्हारे दादा के उम्र के थे, आप मेरे पापा के उम्र के हैं, आप माफ़ी क्यों मांग रहे हैं। तो किसी के उम्र के होना या किसी के उम्र का होना, इसके लिए हम लोग इंग्लिश में फ्रेज यूज करते हैं old enough to be. Old enough to be modern में इसका यूज किया जाता है। आप चाहे तो सिंपल इंग्लिश बोल सकते हैं, एज ओल्ड एज का यूज कर सकते हैं। इसके दोनों का structure देखते हैं। सबसे पहले लगाएंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को लगाने के बाद लगाएंगे इज एम आर। यदि आप सेंटेंस प्रेजेंट में कर रहे हैं तो, यदि आपका सेंटेंस पास्ट में होगा तो इज एम आर के बदले वॉज या वर में से कोई एक आएगा। Got it. उसके बाद आपको लगाना पड़ेगा old enough to be. Old enough to be को राइट करने के बाद लास्ट में अदर वर्ड्स जिससे आप कंपेयर कर रहे हैं।
और नेक्स्ट स्ट्रक्चर है वही subject is am are was were आएगा और ओल्ड इनफ टू बी के जगह आप एज ओल्ड एज का राइट कर सकते हैं, लास्ट में अदर वर्ड्स। दोनों स्ट्रक्चर को बेटर तरीके से समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। तो आज का पहला सेंटेंस है, वह तुम्हारी माँ की उम्र की है। इसके लिए बोलेंगे she is old enough to be your mother. She is old enough to be your mother, या नहीं तो कह सकते हैं she is as old as your mother. She is as old as your mother. Next sentence, वह तुम्हारे पापा के उम्र के थे और तुम उसके साथ मिसबिहेविंग कर रहे थे या बदतमीजी कर रहे थे। इसके लिए बोलेंगे he was old enough to be your dad and you were misbehaving with him. He was old enough to be your dad, you were misbehaving with him. अगर इसको एज ओल्ड से बनाएंगे तो he was as old as your father and you were misbehaving with him. Next sentence, मैं तुम्हारे दादा के उम्र का हूँ। इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I am old enough to be your grandfather. I am old enough to be your grandfather, या नहीं तो I am as old as your grandfather. Next sentence, आप मेरे दादी की उम्र के हैं। इसके लिए बोलेंगे you are old enough to be my grandmother. You are old enough to be my grandmother या ग्रैंड माँ, या नहीं तो you are as old as my grandmother. Hey guys, इससे जुड़े मैं आपको एक संदेश दे रहा हूँ, उसको ट्रांसलेट कीजिए, ऐड कीजिए कमेंट बॉक्स में। If you make any mistake then I correct it. Guys, how did you find my video? If you really like video, please like, comment and subscribe, and do not forget to share this video. Thanks for watching my friends. Bye bye.